हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। रौनकपुर कहकर एक गांव में गरीब सुधा अपने अपाहिज पति विश्वनाथ और छोटे बेटे चिंटू के साथ रहती है। वो एक अमीर घराने में काम करने जाती है। उस अमीर आदमी का नाम राजेंद्र होता है। राजेंद्र अपनी बीवी मीनाक्षी और छोटे बेटे क्रिश के साथ रहता है। उनका खाद का व्यापार होता है। ओ सुधा रानी, यहाँ आराम फरमाने आती हो या काम करने? आंगन में ही धूप सेकती रहोगी तो हो गए सारे काम जल्दी से। अ, नहीं नहीं मेम साहब, मैं तो बस पौधों को पानी डाल रही थी। वो माली आज छुट्टी पर है ना। हाँ हाँ जानती हूँ, लेकिन सारे काम जल्दी जल्दी करो, बहुत धीरे धीरे काम करती हो तुम। ऐसा ही रहा तो मैं तुम्हारी तनख्वाह में से पैसे ही काट दूंगी, समझी तू? नहीं नहीं मेम मेम साहब, मैं सारे काम करूंगी ठीक से, आप चिंता मत कीजिए। बस वो पिछले हफ्ते से तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, इसीलिए मैं धीरे धीरे काम कर रही हूँ। हाँ हाँ वो सब मुझे नहीं पता, मैं तुम्हारे बहाने सुनने के लिए नहीं बैठी हूँ यहाँ पर। हाँ, आधे घंटे बाद मेरे कमरे में मेरा खाना भिजवा देना। जी जी ठीक है मेम साहब। मीनाक्षी और राजेंद्र घर के गरीब नौकरों के साथ बड़ी सख्ती से पेश आते रहते हैं। ऐसे ही कुछ दिनों बाद जब गणेश उत्सव का पावन पर्व आने वाला होता है तभी जी इस बार तो हम पूरे घर को एकदम आलीशान तरह से सजाएंगे, देखने वाला देखते ही रह जाएगा, और मूर्ति भी एकदम सुंदर और महंगी लाएंगे।
हाँ हाँ मीनाक्षी, मेहमानों को लगना भी तो चाहिए कि हम कितने अमीर हैं। तुम चिंता मत करो, मैं खर्चे में कोई कमी नहीं करूंगा। हम बहुत राजसी तरीके से मनाएंगे इस बार का गणेशोत्सव।
तभी वहां सफाई कर रही सुधा राजेंद्र और मीनाक्षी से कहती है, साहब, मेम साहब, मुझे भी अपने घर पर गणेश जी की स्थापना करनी है। मुझे थोड़े पैसों की ज़रूरत थी, क्या आप मुझे कुछ पैसे दे सकते हो? उन्हें आप तनख्वाह में काट लेना। चिंटू बहुत जिद करेगा और मेरा भी मन है बहुत गणेश जी को घर पर लाने का। नहीं, हम तुम्हें तनख्वाह की तारीख से पहले एक रुपए नहीं देंगे।
हाँ जाओ जाकर काम करो, कुछ नहीं मिलने वाला तुम्हें।
साहब, मेम साहब, ऐसा मत कहिए, गणेश उत्सव है, जैसे आप अपने घर में गणेश जी की स्थापना करोगे ठीक उसी तरह मुझे भी करनी है। बस पैसे हाथ में नहीं है इस बार थोड़ा। तो अब हम क्या करें? हमें कुछ नहीं पता, हम तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकते। लेकिन मेम साहब। लेकिन वेकिन कुछ नहीं, अब ज्यादा दिमाग मत खाओ मेरा और निकलो यहाँ से, चलो यहाँ से। फालतू का दिमाग खाती रहती है बेवकूफ कहीं की।
मीनाक्षी और राजेंद्र दोनों ही सुधा को पैसों की मदद करने से इनकार कर देते हैं। घर जाकर जब सुधा का बेटा चिंटू उससे पूछता है,
मामा, हम इस बार गणेश जी की स्थापना करेंगे ना घर पर? अपने हाँ आपने पिछले साल मुझसे वादा किया था। आप आप अब आप अपना वादा निभाना होगा आपको। हाँ मुझे भी गणेश उत्सव मनाना है, खीर और मोदक खाना है। हम एकदम धूमधाम से मनाएँगे गणेश उत्सव। हाँ।
मुझे माफ़ कर देना बेटा, हम इस बार गणेश उत्सव इतनी धूमधाम से नहीं मना पाएँगे जैसे तू चाहता है। ये सुनकर चिंटू बहुत निराश हो जाता है। अगले दिन जब सुधा राजेंद्र और मीनाक्षी के बंगले की छत पर सफ़ाई कर रही होती है, तभी वो देखती है कि उनका बेटा क्रिश छत पर खेलते खेलते गिरने वाला होता है। क्रिश! क्रिश! सुधा फौरन अपना काम छोड़कर क्रिश को बचाने जाती है और वक्त रहते ही वो उसे छत से गिरने से बचा लेती है। क्रिश, बेटा आप ठीक तो हो ना? आ- आपको कहीं कोई चोट तो नहीं आई ना?
नहीं सुधा आंटी, मैं ठीक हूँ। Thank you aunty.
तभी वहाँ पर राजेंद्र और मीनाक्षी आते हैं और क्रिश अपने माता पिता को बताता है कैसे सुधा ने वक्त रहते ही उसकी जान बचाई।
क्या कह रहे हो? इस सुधा ने तुम्हारी जान बचाई?
हाँ डैडी, मेरा पैर स्लिप होने वाला था, लेकिन इन्होंने मेरी जान बचा ली। सुधा आंटी बहुत अच्छी है।
हाँ, कुछ अच्छी नहीं है ये। ये बस अच्छा बनने का नाटक कर रही है। इसी ने तुम्हें यहाँ गिराने की कोशिश की होगी ताकि ये हमारी नज़रों में अच्छी बन सके।
मीनाक्षी एकदम सही कह रही है कृष्ण बेटा, इस दो कौड़ी की नौकरानी की ये चाल हमें बहुत अच्छे से समझ आ गई है। इसे लगा होगा कि हम इसकी इस हरकत से खुश होकर इसे पैसों की मदद करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला।
साहब, ये आप दोनों क्या कह रहे हैं? आखिर मैं पैसों के लिए ये सब क्यों करूँगी? आप दोनों को ज़रूर कोई गलत फहमी हुई है। मेरे दिल में कोई खोट नहीं है, ना ही पैसों का लालच। अरे चुप रह तू। अच्छे से जानते हैं हम तुम जैसे गरीब और गंवार लोगों को। अमीरों को कैसे अपने झांसे में फंसाते हो तुम। तुम लोगों ने इसमें महारत हासिल की होती है, लेकिन हम तुम्हारे झांसे में नहीं फंसने वाले, समझी तुम? चलो निकलो अब यहाँ से, और कल से मेरे घर पर आने की कोई जरूरत नहीं है। हम नई काम वाली रख लेंगे। ऐसा मत कीजिए मेम साहब, अगर आपने मुझे काम से निकाल दिया तो मैं अपना घर कैसे चला पाऊँगी? आप तो जानती ही है ना कि मेरे पति अपाहिज है और मेरा एक छोटा बेटा है। साहब, साहब समझाइए ना मेम साहब को, ऐसा मत कीजिए, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ।
तुमने सुना नहीं मीनाक्षी ने क्या कहा? निकल जाओ यहाँ से, वरना हम तुम्हें धक्का मारकर बाहर निकाल देंगे।
बेचारी सुधा को अपनी गलती ना होने के बावजूद भी वहाँ से निकलना पड़ता है। वो रोते हुए घर जाती है। हे गणपति बप्पा, आप तो विघ्नहर्ता हो, आप मेरी मदद क्यों नहीं कर रहे हैं? ये सब क्या हो रहा है मेरे जीवन में? ऊपर से ये सब देख गणेश जी को बहुत बुरा लगता है।
मैं जानता हूँ सुधा, तुम मेरी भक्त हो और तुम हार मानने वालों में से नहीं हो।
सुधा निराश न होकर अपने हाथों से गणेश जी की प्रतिमा बनाने लगती है।
सुधा, तुम्हारा काम छूट गया है, फिर भी तुम इतना मुस्कुरा रही हो।
जी, क्योंकि मैं जानती हूँ मेरे गणेश जी ज़रूर कुछ न कुछ करेंगे। मेरी भक्ति में कोई कमी नहीं रही है और गणेश जी को अपने इस भक्त की मदद करनी ही होगी। सुधा को अपने गणेश जी पर पूरा भरोसा था। वो साधारण रूप से ही सही, लेकिन घर में फूलों की सजावट करके गणेश जी की स्थापना करती है और थोड़ी सी खीर और मोदक बनाती है। माफ करना चिंटू, राशन ना होने के कारण मैंने सिर्फ ये एक कटोरी खीर और दो मोदक ही बनाए हैं।
कोई नहीं, कोई बात नहीं माँ, आज गणेश जी का दिन है, आप ही उन्हें भोग लगा दीजिए, उनका पेट भरने से मेरा भी भर जाएगा।
ओ, मेरा बच्चा।
कितना समझदार हो गया है तू बेटा। गणेश जी तुझे बहुत सारी खुशियां और सफलता दे, यही मेरी कामना है।
धन्यवाद पापा, मेरी तो बस यही कामना है कि आप जल्द से जल्द ठीक हो जाओ।
तभी उनके द्वार पर एक भिखारी आता है और वो खीर और एक मोदक मांगता है।
आज गणपति बप्पा का दिन है, मुझे भी उनका प्रसाद दे दे। दो चम्मच खीर और एक मोदक मिल जाता तो मेरा मन तृप्त हो जाता बेटी।
ओह, खीर और मोदक दोनों भी थोड़े ही हैं। कोई बात नहीं, आइए ना काका, अंदर आइए। थोड़ी खीर और एक मोदक है, खाइए। सुधा उस भिखारी को घर में बुलाकर उसे खीर और मोदक देती है, जिसे खाने के बाद वो भिखारी गणेश जी में परिवर्तित हो जाता है। ये देख तीनों के होश उड़ जाते हैं और तीनों गणेश जी को प्रणाम करते हैं। आह, गणेश जी आप?
ये तो चमत्कार ही हो गया। गणपति बप्पा मोरया।
गणपति बाप्पा मोरया।
गणपति बप्पा मोरया।
मेरी भक्त पीड़ा में होकर भी उसने मेरी स्थापना की, मुझे खीर और मोदक का भोग चढ़ाया। सच में मैं तुम्हारी भक्ति से बहुत प्रसन्न हुआ हूं सुधा।
धन्यवाद गणेश जी।
ये लो, ये तुम्हारे लिए।
गणेश जी के इतना कहने से अचानक सुधा का कच्चा मकान एक आलीशान महल में बदल जाता है और साथ ही विश्वनाथ भी ठीक हो जाता है। ये परिवर्तन देख सभी चकित हो जाते हैं।
धन्यवाद गणेश जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद गणेश जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद गणेश जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अब तुम्हें किसी भी चीज की परेशानी नहीं होगी। अब मैं चलता हूं।
इतना कहकर गणेश जी वहां से अदृश्य हो जाते हैं और जहां एक तरफ गरीब सुधा और उसका परिवार अमीर हो जाता है, वहीं राजेंद्र और मीनाक्षी का बिजनेस ठप पड़ जाता है और वो गरीब हो जाते हैं। गणेश जी अपने भक्त के साथ इंसाफ करके बुरे लोगों को सजा दे देते हैं और फिर सुधा और उसका परिवार खुशी खुशी रहने लगता है।
शिवा एक गरीब और अनाथ लड़का था। गरीब होने के बाद भी शिव लोगों की मदद किया करता था। वो अपना गुजारा करने के लिए लोगों के छोटे मोटे काम किया करता था। ऐसे एक दिन शिवा अपनी झोपड़ी के सामने झाड़ू लगा रहा था। तभी वहाँ एक लड़का आता है जो बेहद गंदा हो रखा था। वो शिवा के आगे फूट फूट कर रोने लगता है। उसको रोता देख शिवा उसके पास जाता है और उससे रोने की वजह पूछता है।
क्या हुआ भाई? तुम इस तरह रो क्यों रहे हो? कोई बात है क्या? क्या बताऊँ भैया, मैं यहाँ नया हूँ, लेकिन यहाँ आते ही कुछ लोगों ने मुझे मेरा बैग छीन लिया, पैसे छीन लिए और मुझे बहुत मारा। अब मुझे समझ नहीं आ रहा मैं बिना पैसे के अपने घर कैसे जाऊँगा।
उस लड़के की बात सुनकर शिव उसके आंसुओं को पूछता है और बोलता है,
भाई तुम चिंता मत करो, तुम अपने घर ज़रूर जाओगे। मेरे पास कुछ पैसे रखे हुए हैं, मैं वो पैसे तुम्हें दे देता हूँ। तुम उन पैसों से अपने घर चले जाना। लेकिन मैं ऐसे तुम्हारे पैसे नहीं ले सकता, तुम्हें भी तो उसकी ज़रूरत होगी ना। ज़रूरत तो हर इंसान को किसी न किसी की होती ही है। इंसान की ज़रूरत है, आज तक खत्म नहीं हुई है, पर कोई बात नहीं, मदद करने से इंसान को जो सुकून और खुशी मिलती है, वो शायद किसी भी चीज़ में नहीं है। तुम यहीं रुको, मैं अभी आता हूँ।
इतना बोलकर शिवा अपने घर के अंदर जाता है और अपने घर से पैसे लाकर उस लड़के के हाथ में थमा देता है। वो पैसे लिए लड़का वहाँ से जाने लगता है और जाते जाते वो मुस्कुराते हुए अपने मन में बोलता है।
लोगों की बातें सच थी, ये मूर्ख इंसान सच में मूर्ख है। इसको तो इंसानों की परख ही नहीं है, बेवकूफ़ कहीं का। इसको तो बेवकूफ़ बनाना चुटकियों का खेल है।
वो लड़का मुस्कुराते हुए वहाँ से चला जाता है तो वहीं बेचारा शिवा अपने घर में जाता है और खाने के बर्तन को देखने लगता है कि खाने का बर्तन पूरी तरह से खाली पड़ा हुआ था। ये देख वो शिव जी की मूर्ति के पास जाता है और हाथ जोड़कर बोलता है।
हे प्रभु, आज मेरे घर में खाने को अन्न का दाना तक नहीं है, लेकिन मैं हार नहीं मानूँगा। मैं भले ही भूखा सो जाऊँगा, लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि मैंने किसी की मदद की।
इतना बोलकर शिवा सो जाता है, लेकिन शिवा की दयालुता कैलाश पर्वत पर बैठे शिव जी और नंदी देख रहे थे। शिवा का ये रूप देख नंदी शिव जी से बोलते हैं।
हे प्रभु, ये मनुष्य कितना भोला है, साथ ही ये आपका परम भक्त भी है। आप अपनी परम भक्त को इस तरह भूखे पेट सुला रहे हैं, ये आपको शोभा नहीं देता। नहीं नंदी, हम अपने परम भक्त को भूखा नहीं सुला सकते। हम अपने परम भक्त की हमेशा परीक्षा लेते हैं और हम शिवा की भी परीक्षा अवश्य लेंगे। परंतु प्रभु, आप और कितनी परीक्षा लेंगे बेचारे की? लोग तो उसे ठग कर जा रहे हैं।
तुम बस देखते जाओ नंदी।
इतना बोलकर शिवजी अपने हाथों से एक प्रकाश उत्पन्न करते हैं और शिवा की झोपड़ी के सामने कुएं में पानी की जगह सोना चांदी आ जाता है। सुबह जब शिवा सोकर उठता है तो वो देखता है कि कुएं में पानी की जगह सोना चांदी है। ये देख शिवा की आंखें चमक उठती हैं।
हे प्रभु, ये मैं क्या देख रहा हूँ? मेरे कुएं में पानी की जगह ये सोना चांदी कहाँ से आ गया? जो भी है, मैं इन सोने चांदी का क्या करूँगा? इससे तो अच्छा यह होगा कि मैं उन गरीबों की मदद कर दूं जिन्हें खाने पीने के लाले पड़ रहे हैं।
इतना बोलकर शिवा अपने कुएं में से कुछ सोना चांदी लेकर दुकान पर जाता है और उन्हें बेचकर गरीबों के लिए कपड़े और खाना ले आता है। इस तरह वो उन सोना चांदी से गरीबों की मदद करता, परंतु खुद के लिए कुछ नहीं खरीदता। ऐसे ही समय बीतता है और बीतते समय के साथ कुएं का सोना चांदी खत्म होकर एक बार फिर उसमें पानी भर जाता है। लेकिन अब भी शिवा लोगों की मदद करता। ये देख एक बार फिर भगवान नंदी शिवजी से बोलते हैं।
देख रहे हैं आप प्रभु, आपके परम भक्त के अंदर जरा भी लालच नहीं है। वो स्वयं भूखा रह जाता है, लेकिन वो छोटे बच्चों को या गरीब लोगों को भूखा सोने नहीं देता। आपने उसके सामने सोना चांदी रखा, परंतु उसने उस सोने चांदी से गरीब लोगों की ही मदद की। तुम सही बोल रहे हो नंदी।
इतना बोलकर मुस्कुराते हुए शिवजी एक बार फिर अपना चमत्कार दिखाते हैं और शिवा की झोपड़ी को एक सोने का महल बना देते हैं। परंतु जब शिवा अपनी झोपड़ी को एक सोने का महल में देखता है तो वो उसको देख हैरान हो जाता है।
ये कैसा अजीब चमत्कार है? मेरी एक टूटी फूटी झोपड़ी एक सोने के महल में कैसे तब्दील हो सकती है? मैं इस महल में नहीं रह सकता जो इंसान मिट्टी से जुड़ा है। भला वो इस सोने के महल में कैसे रह सकता है? मैं इस सोने के महल का त्याग करता हूं और मैं अपने शिवजी के शिवलिंग के साथ यहां से दूर चला जाऊंगा।
इतना बोलकर शिवा अपने सोने के महल में जाता है और शिव जी की मूर्ति लिए वहां से जाने लगता है। पर तभी उसकी आंखों के सामने एक चमचमाती रोशनी आती है और उस रोशनी में से निकलते हैं शिव जी।
मैं मान गया शिवा, तुम मेरे परम भक्त हो। तुम्हारे अंदर कोई लालच नहीं है। मैं तुम्हारी एक छोटी सी परीक्षा ले रहा था और तुम उस परीक्षा में पास हुए। बताओ, तुम्हें क्या चाहिए? प्रभु, मुझे कुछ नहीं चाहिए। अगर आप मुझे कुछ देना चाहते हैं तो आप मुझे हमेशा के लिए अपना आशीर्वाद दे दीजिए। आप अपना हाथ मेरे सिर पर रख दीजिए और मुझे ये वरदान दीजिए कि मैं इसी तरह गरीब लोगों की मदद करूं, ताकि उन गरीबों को किसी चीज की दिक्कत न हो। आप मुझ पर अपना आशीर्वाद यूं ही बरकरार रखना। मैं आपकी शरण में रहकर हर उस इंसान की मदद करना चाहता हूं जो इंसान खुद को बेसहारा और लाचार समझता है।
शिवा की बात सुनकर शिव जी के चेहरे पर एक मुस्कान आ जाती है और वो अपने हाथों से रोशनी निकालकर शिवा को आशीर्वाद देते हुए कहते हैं।
तथास्तु पुत्र, परंतु ये जो महल है, ये हमने तुम्हें एक छोटा सा उपहार दिया है, तुम इसे स्वीकार करो। प्रभु, ये तो सब मोह माया है, मुझे कुछ नहीं चाहिए, सिवाय आपकी शरण के मैं इस सोने चांदी का क्या करूँगा? वही जो तुम अब तक करते आए हो, लोगों की मदद। तुम इस भेंट को स्वीकार करो और मैं तुम्हें वरदान देता हूँ कि आने वाले समय में यह महल कोई मामूली महल नहीं, बल्कि जाना माना सिद्ध मंदिर कहलाएगा और इस मंदिर के पुजारी तुम और तुम्हारे वंशज रहेंगे। तथास्तु।
इतना बोलकर शिवजी वहां से चले जाते हैं। जैसे ही शिवजी वहां से जाते हैं, उन्हीं के स्थान पर अपने आप एक शिवलिंग प्रकट हो जाता है। ये देख शिवा के चेहरे पर एक लंबी सी मुस्कान आ जाती है और वो उस महल को अपना लेता है और उस महल को ही अपनी किस्मत समझ उसमें रहने लगता है। हरिया एक छोटे से गांव में अकेले रहता था और अकेले ही छोटा मोटा काम करके अपना पेट पालता था। ऐसे एक दिन हरिया को बहुत जोर से भूख लग रही होती है। तभी हरिया के आगे से एक औरत जाती है जिसके हाथ में बहुत सारे फल होते हैं और वो मंदिर में चढ़ा के आ जाती है। ये देखकर हरिया उस औरत से कहता है,
आपको इन भगवान को फल चढ़ाने से क्या मिल जाता है? अरे ना इनका मुंह है, ना पेट है, ना पर, पैसे डालने से क्या फायदा?
कैसे आदमी हो? अरे भगवान का मुंह और पेट सब होता है। जिन्होंने तुम्हें इंसान बनाया, खाने लायक बनाया, तुम उनके बारे में ही ऐसे कैसे बात कर सकते हो? थोड़ा भी भगवान का डर है तुम्हें? हाँ, थोड़ा भी तुम्हारे अंदर ये डर है?
मैं आदमी तुम अंधे लोगों से बहुत सही हूं। अरे इन मूर्तियों की पूजा करते हो तुम, इनकी पूजा करने से क्या हो जाएगा?
भगवान इस पापी को माफ कर देना। पता नहीं क्या बोले जा रहा है ये।
इन पाखंडी से क्या माफी मांगना? आप लोग ही कहते हो ना कि हम सब इनके ही बच्चे हैं, तो कोई माँ बाप अपने बच्चों की आंखों में आंसू नहीं देख सकता है। आपने बच्चों को रुलाकर पता नहीं कौन सी खुशी मिलती है।
राम राम, अगर इस इंसान से थोड़ी देर और बात की ना तो पक्का भगवान का प्रकोप मुझे ही ले डूबेगा। बस यही प्रार्थना करूंगी कि भगवान थोड़ी सद्बुद्धि दे। वो औरत इतना कहकर चली जाती है, लेकिन हरिया की सोच अब भी वही थी। हरिया भगवान में बिल्कुल भी विश्वास नहीं करता था और जो लोग भगवान को मानते उनको भी हरिया समझाने लगता था। और बस इसीलिए गांव के लोगों को हरिया बिल्कुल भी पसंद नहीं था और लोग उसे दूर रहना ही पसंद करते थे। ऐसे ही एक दिन गांव के मुखिया के घर में हवन हो रहा होता है और हवन के धुआं हरिया की आंख में चला जाता है और वो गुस्से में तुरंत पानी लाता है और हवन कुंड में डाल देता है, जिसके बाद मुखिया को बहुत गुस्सा आता है और वो कहते हैं,
हरिया ये क्या है? तुझे पता नहीं है क्या कि यहाँ हवन हो रहा है और तूने हवन कुंड में पानी डालकर इतना बड़ा अपशगुन कर दिया?
अरे ये पता नहीं क्या जला दिया। इसका धुआँ मेरी आँखों में जा रहा था और मेरी आँखों में जलन हो रही थी तो मैंने पानी डाल दिया। और जिन्हें कुछ पता ही नहीं होता है, उन्हें अब शगुन का क्या ही पता होगा। ये कोई आग नहीं है, बल्कि हवन की आग है, और हम लोग यहाँ हवन करवा रहे थे। सब लोग यहाँ हाथ जोड़कर खड़े हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं। तुम्हें अकल भी है कि तुमने क्या किया है? अगर राम जी रूठ गए तो हमें इसका बहुत बड़ा नुकसान झेलना पड़ेगा। कौन सा भगवान? आप लोग किस भगवान की बात कर रहे हो? किसी ने आज तक देखा भी है या बस ऐसे ही पत्थर की पूजा करते रहते हो? ये मेरा खून क्यों जला रहा है? अरे ये कोई पत्थर नहीं है, राम भगवान है। ये अपनी पत्नी को लंका से लाए थे। इनके बारे में जो कुछ भी बोलना, जरा सोच समझ के बोलना। और भगवान से तुम्हारी इतनी क्या दुश्मनी है जो तुम हर वक्त बस भगवान को ही कोसते रहते हो? दुश्मनी क्यों ना हो? अरे मैं जो छोटा था तभी मेरे माँ बाप बहन सब मर गए। पता नहीं क्या दुश्मनी थी भगवान को मुझसे। अरे जब मेरे पूरे परिवार को ही उठा लिया तो मुझे क्यों इस दुनिया में छोड़ा? मुझे भी उठा ही लेता ना। अगर तुम्हारा परिवार कम उम्र में चला गया तो तुम उसका दोष भगवान को क्यों दोष दे रहे हो? जो कुछ भी हुआ उसका हमें भी बहुत अफसोस है, लेकिन उसमें भगवान का कोई हाथ नहीं है। देखा, यही परेशानी है आप लोगों की। भगवान को दोष मत दो, और फिर ये भी देखते हो कि जो हुआ वो सब भगवान की ही मर्ज़ी है। हम क्या कर सकते हैं? बेटा, ये सच है कि जो होता है वो भगवान ही करते हैं, लेकिन ये भी सच है कि भगवान हमारे भले के लिए ही करते हैं सब कुछ। आप और आपका भगवान, ना आपकी इन दो मुखी बातों का कोई अस्तित्व है और ना ही आपके भगवान का कोई अस्तित्व है। बस हरिया, अब तक हम गाँव वाले इसलिए ही चुप थे क्योंकि हमें लगा कि तुम्हारी कोई परिवार नहीं है, इसलिए तुम्हें इतना ना कहा जाए, लेकिन तुम भगवान के बारे में उतना ही उल्टा बोल रहे हो। मुझे अपने मुँह से कही हुई एक भी बात का जरा भी अफसोस नहीं है और ना ही माफ़ी मांगूँगा। अरे जिन पर कोई विश्वास नहीं है, जिनका कोई अस्तित्व नहीं है, उनकी आप पूजा करते? अरे आप लोगों को खुद सोचना चाहिए कि क्या सही है और क्या गलत।
हरिया भगवान के खिलाफ बहुत कुछ बोलता है। वहाँ खड़े सभी लोग आग बबूला हो जाते हैं और उसे गुस्से में गाँव से बाहर निकाल देते हैं। कुछ दिनों बाद हरिया को बहुत ज़ोर से खांसी हो रही होती है और उसकी कुटिया में एक गिलास पानी तक नहीं था।
हे भगवान, ये भगवान है। मैं यहाँ बीमार हूँ, मेरे ना कोई आगे है ना कोई पीछे, और भगवान को मुझ पर तरस भी नहीं आया, गाँव से निकलवा दिया।
हरिया की तबीयत खराब होती जा रही थी, लेकिन अब भी वो कुछ भी भगवान के लिए अच्छा नहीं कह रहा था। बस हर वक्त भगवान को ही कोस रहा था। दिन निकल रहे थे और हरिया की तबीयत बिगड़ती जा रही थी।
एक बार हरिया बुरी तरह बीमार चारपाई पर पड़ा होता है। तभी एक आदमी आता है और हरिया के मुंह में पानी डालते हुए कहता है,
भाई उठो, देखो मैं आ गया। तुम मेरी बहुत शिकायत लगाते थे ना, देखो मैं यहां तुम्हारी ही मदद के लिए आया हूं।
हरिया को होश आता है तो वो आदमी हरिया को खाना खिलाने लगता है तो हरिया कहता है,
आप कौन? मैंने आपको पहले कभी इस गांव में नहीं देखा। आप कहीं बाहर से आए हो? हाँ, मैं बाहर से आया हूं, लेकिन बस तुम्हारे बुलाने पर। और तुम तो अकेले थे ना, तो मैं अपने मित्र को अकेले कैसे छोड़ सकता हूं, इसलिए मुझे तो आना ही था। मित्र? लेकिन मेरा तो कोई मित्र नहीं है। मुझे तो जानते ही बहुत कम लोग हैं। जो जानते हैं वो तो मुझसे बात भी नहीं करते। फिर तुम कहां से मेरे मित्र बनकर आ गई? जहां तक मैं जानता हूं, मैंने तो तुम्हें पहले कभी नहीं देखा है। मित्र, तुम बातें बहुत करते हो, तुम्हारा स्वास्थ्य ठीक नहीं है ना, तो पहले कुछ खाना खा लो। ये प्रश्न उत्तर तो बाद में भी हो जाएंगे।
हरिया उस आदमी की बात सुनकर बहुत चौंक जाता है, क्योंकि हरिया उस आदमी को जानता ही नहीं था। वो आदमी हरिया को खाना खिलाता है और जब तक हरिया बिल्कुल ठीक नहीं हो जाता उसके पास बैठकर उसकी सेवा ही करता रहता है। काफी देर बाद हरिया ठीक हो जाता है तो वो देखता है कि वहां कोई आदमी नहीं है और एक रोशनी आती है जहां उसे राम जी दिखते हैं।
पुत्र, तुम बहुत शिकायत करते थे ना कि तुम्हारा कोई नहीं है, लेकिन धरती पर तो ऐसा कोई मनुष्य ही नहीं है जिसका कोई नहीं है, क्योंकि भगवान तो हर किसी के साथ होते हैं। इसका मतलब आप ही हो जो इतनी देर से मेरी देखभाल कर रहे थे, मेरे खाने पीने का ध्यान रख रहे थे। पुत्र, तुम मनुष्य बहुत ही अच्छे हो, किंतु तुम कोई कमी न देखकर यदि खुद को पूरा करोगे तो कभी भी अकेला महसूस नहीं करोगे।
इतना कहकर राम जी गायब हो जाते हैं और फिर हरिया खुद से कहता है,
मैं हमेशा खुद को अकेला कहता था, लेकिन भगवान खुद मेरे लिए आए। मुझसे ज्यादा भाग्यशाली तो कोई हो ही नहीं सकता है।
हरिया एक नास्तिक से आस्तिक बन जाता है और खूब मेहनत करने लगता है, जिसके बाद हरिया की मेहनत रंग लाती है और वो बहुत ही अमीर बन जाता है और फिर हरिया गांव में एक राम मंदिर भी बनवा देता है। रायगढ़ कहकर एक गांव होता है जिसमें एक बहुत ही प्राचीन शिव मंदिर होता है। उस गांव के सरपंच विशांबर के परिवार में उसकी बहू को बेटा पैदा होता है। उसी खुशी में सरपंच गांव के मंदिर में शिव जी का सोने का त्रिशूल दान करता है।
धन्यवाद सरपंच जी, आप सच में बहुत ही अच्छे और नेक आदमी हैं। शिव जी को त्रिशूल, वो भी सोने का। वाह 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 वाह।
धन्यवाद पुजारी जी। अब शिव जी ने हमारे घर एक नन्ना मेहमान लाए हैं तो उनके लिए यह तो बहुत ही छोटी चीज़ है। मैं भगवान में बहुत विश्वास रखता हूँ और यही है वो वजह मेरे दान पुण्य करने की। बाकी मैं तो बस अपने गाँव वालों का भला होते हुए ही देखना चाहता हूँ और कुछ नहीं। बहुत उच्च विचार हैं सरपंच जी आपके। मैं तो शिव जी से यही प्रार्थना करता हूँ कि आपके परिवार में खुशियों की जगमगाहट यूँ ही बनी रहे और सारे सदस्य चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त रहें। <laughs> धन्यवाद पुजारी जी। चलिए तो अब मैं चलता हूँ। जी जी।
सरपंच बहुत दान पुण्य करता है, लेकिन वो ये सब सिर्फ और सिर्फ दिखावे के लिए करता है, ताकि लोग उसे ही हर बार सरपंच बनाएं। वो अपने बेटे राघव से बात करता है तब।
राघव बेटा, वो चावल की बोरियाँ और मिठाई के बॉक्स सभी पैक करके रख दिए हैं कि नहीं? कल मैं गाँव में भाषण देने जाने वाला हूँ, तभी उन्हें बांटने होंगे। कोई चिंता मत कीजिए बाबूजी, सब कुछ रेडी है। बस आपको कल जाकर गाँव में अच्छा खासा लंबा चौड़ा भाषण देना है, जिससे गाँव वाले प्रसन्न हो और साथ ही ये सारा सामान भी बांट दो। शाबाश शाबाश मेरे लाल, तू ही मेरा नाम रोशन करेगा। तू भी सीख ले ये सब, कैसे गरीबों को एक रुपया देकर हम अमीर लोग लाखों रुपए के मालिक बन सकते हैं। चाँद पैसों से दान पुण्य करने में हर साल इस गाँव का सरपंच बनता हूँ और कायम यूँ ही बनता रहूँगा। हाँ बाबूजी, बिल्कुल।
सरपंच की हवेली में गोपालनाथ नामक एक गरीब आदमी रहता है। जब राघव और सरपंच दोनों आपस में बात कर रहे होते हैं, तभी गोपालनाथ उनके दरवाजे पर आकर खटखट करता है।
अरे साहब जी, मैं अंदर आ सकता हूँ? क्या हुआ? कौन सी आफत आ गई अब? आजा अंदर। साहब जी, वो वो मैं। अरे बकरी की तरह मैं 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 क्यों कर रहे हो? ये यही करते रहोगे या कुछ बकोगे भी? मेरी माँ के इलाज के लिए मुझे कुछ पैसे की ज़रूरत थी। मेरी माँ को दिल की बीमारी है साहब जी। कितने पैसे चाहिए? साहब जी, कुछ लगभग दो से तीन लाख रुपए। दो से तीन लाख रुपए? तेरा दिमाग खराब वराब हो गया है क्या? या तू भाँग पीकर आया है यहाँ पे? और नहीं तो क्या? हम क्या तुझे बेवकूफ़ नज़र आ रहे हैं क्या यहाँ पे, जो तुझ जैसे निकम्मे को इतने पैसे की मदद करें? साहब जी, ऐसा मत कीजिए, मुझे पैसों की सख्त ज़रूरत है। मैं आपके सारे पैसे पाई पाई करके वापस लौटा भी दूँगा। बस मेरी मदद कीजिए साहब जी, मेरी मदद कीजिए।
कहा ना तुझे, निकल जा यहाँ से, निकल जा, चल, दफ़ा हो जाए और अपने काम पर लग, वरना तुझे मैं काम से भी निकाल दूँगा।
बेचारा गोपालनाथ निराश होकर उस कमरे से बाहर चला जाता है और अपने कामों में लग जाता है। रात में घर जाते समय उसे शिव मंदिर में एक चमचमाता हुआ सोने का त्रिशूल दिखाई देता है, लेकिन उस शिव मंदिर में कई सारे रखवाले भी होते हैं।
सोने का त्रिशूल? लेकिन इतने सारे रखवाले होने के बाद मैं इस त्रिशूल तक कैसे पहुँच पाऊँगा? नहीं, मुझे इस त्रिशूल को चुराना ही होगा। हे भोलेनाथ, त्रिनेत्रधारी शिव जी, मैं आपके सोने के त्रिशूल को चुरा रहा हूँ, मुझे माफ़ कर देना। मैंने कई लोगों से पैसों की मदद मांगी, लेकिन किसी ने मेरी मदद नहीं की। मैं मैं असहाय हूँ इस वक्त।
गोपालनाथ अब वहाँ बैठकर शिव जी के त्रिशूल को चुराने के बारे में सोचने लगता है। तभी उसके दिमाग में एक तरकीब आती है। वो अपने घर से एक धूप दानी लाता है, जिसमें वो कुछ जलाता है, जिससे हर तरफ़ धुआँ धुआँ फैलने लगता है और उस धुएँ से उन रखवालों को नींद आने लगती है। गोपालनाथ ने खुद की नाक को रुमाल से ढका होता है ताकि वो धुआँ उसके नाक में ना जाए। एक के बाद एक सभी रखवाले उस धुएँ की महक से सो जाते हैं और तभी वहाँ पर गोपालनाथ आकर सोने का त्रिशूल चुरा लेता है।
वाह, ये त्रिशूल अब मेरा हुआ। अब मैं जल्दी से इसे दूसरे गाँव में जाकर बेच देता हूँ और उन पैसों से मैं अपनी बूढ़ी बीमार माँ का इलाज करूँगा। फिर एक बार आपसे हाथ जोड़कर माफ़ी माँगता हूँ मैं शिव जी। अपने भक्त की पीड़ा को समझ लीजिए शिव जी। मैं मजबूर हूँ, मेरे पास ये रास्ता चुनने के अलावा और कोई रास्ता ही नहीं बचा था।
गोपालनाथ उस सोने के त्रिशूल को लेकर दूसरे गाँव में जाता है और वहाँ वो एक सेठ को वो त्रिशूल बेचता है।
उत्तम, अति उत्तम, बहुत ही बढ़िया और नया नवेला त्रिशूल है ये। ये लो तुम्हारे पैसे गोपालनाथ।
गोपालनाथ वो पैसे लेकर अपने गाँव वापस लौट आता है और वो अपनी बूढ़ी माँ का इलाज कराने ले जाता है। गाँव के शिव मंदिर से सोने का त्रिशूल गायब होने पर सरपंच बहुत गुस्सा हो जाता है।
अरे हमें माफ़ कर दीजिए सरपंच जी, हम तो रखवाली करने बैठे ही थे, लेकिन तभी अचानक से न जाने कोई धुआँ आया और हम सब गहरी नींद में चले गए। जी सरपंच जी, हमारी कोई गलती नहीं है। चोर ने बड़ी ही चालाकी से त्रिशूल की चोरी कर की है। राघव बेटा, पूरे गाँव में तलाशी करो, हर एक घर में तलाशी करो, यहाँ तक कि आसपास के गाँव में भी तलाशी करो। अगर चोर ने चोरी की होगी तो उसने इस गाँव के किसी भी गहनों के व्यापारी को त्रिशूल नहीं बेचा होगा। उसने ज़रूर किसी आस पड़ोस के गाँव के व्यापारी को ही वो त्रिशूल बेचा होगा।
बाबूजी, आप चिंता मत कीजिए, मैं उस चोर को रंगे हाथ पकड़ कर ही रहूँगा, हर हाल में। हाँ बेटा।
राघव और सरपंच के बाकी आदमी रायगढ़ के साथ साथ आस पड़ोस के सभी गांव में उस चोर को ढूंढना शुरू करते हैं और तब जाकर उन्हें वो सोने का त्रिशूल पड़ोस के गांव के उसी सेठ के पास मिलता है, जिसे गोपालनाथ ने वो त्रिशूल बेचा होता है। उस सेठ को पैसे देकर वो त्रिशूल वापस लाया जाता है और गांव में आने के बाद सरपंच और गांववासी गोपालनाथ को खूब मारने लगते हैं और उस पर पथराव होने लगता है। तभी वहां पर स्वयं शिव जी प्रकट होते हैं और वो गोपालनाथ के आगे आ जाते हैं और उसका बचाव करते हैं। सभी शिव जी को देख हैरान और चकित रह जाते हैं।
शिवजी? कोई गोपाल नाथ पर ना तो पथराव करेगा और ना ही उसे मारेगा। लेकिन शिवजी, इस गोपाल नाथ ने चोरी की है, इसने कितना बड़ा पाप किया है, आप जानते हैं। हाँ शिवजी, इसने आपके त्रिशूल की चोरी की है। जैसे हर अच्छे काम के पीछे कोई कारण होता है, वैसे ही हर बुरे कर्म के पीछे कोई ना कोई कारण होता है। गोपाल नाथ ने मेरे त्रिशूल की चोरी करके बहुत गलत किया है, वो मान्य है। लेकिन विशंभर, तुमने मुझे वो सोने का त्रिशूल दान करके क्या अच्छा किया, बताओगे मुझे? अरे शिवजी, ए, आप ये कैसी बात कर रहे हैं? मैंने तो दान पुण्य करके अच्छा कर्म ही किया है। दिखावे वाला दान पुण्य? विशंभर, तुम जो कुछ भी करते आए हो सब कुछ दिखावा रहा है, ताकि लोग तुम्हें हर चुनाव में सरपंच के तौर पर चुने। तुम्हारे मन में हमेशा से ही खोट रहा है, और जो व्यक्ति मन में खोट रखकर नेकी करता है उससे मैं कभी प्रसन्न नहीं होता। गलत कर्म की शुरुआत तुमसे हुई है विशंभर। अगर तुम अच्छे और ईमानदार होते तो तुम गोपाल नाथ को पैसों की मदद करते, लेकिन नहीं, गोपाल नाथ की मदद तुमने इसलिए नहीं की क्योंकि तब तुम्हारे सामने कोई नहीं था जिसके सामने तुम दिखावा कर सको। अगर तुम उसकी मदद करते तो वो मेरे मंदिर में आकर त्रिशूल चोरी ही नहीं करता।
विशांबर और गोपालनाथ दोनों को अपनी गलतियां समझ आती हैं और दोनों शिव जी के चरणों में नतमस्तक होकर उनसे माफी मांगते हैं, जिसके बाद शिव जी उन्हें माफ करके वहां से अदृश्य हो जाते हैं। उस दिन के बाद से विशांभर दिखावा करना छोड़कर तहे दिल से गांव के हर गरीब की मदद करता है। वहीं गोपालनाथ भी ईमानदारी से काम करके शिव जी की पूजा अर्चना करने लगता है।
सुबह सुबह बिरजू शिव जी के मंदिर में जल चढ़ाकर घर वापस आता है, जहां वो देखता है कि उसकी पत्नी चूल्हा तो जला रही है, पर चूल्हा चलने के बाद भी खाना नहीं बन रहा।
राधा, ये क्या? तुम चूल्हा तो जला रही हो, लेकिन खाने को कुछ बना क्यों नहीं रही?
घर में खाने को खाना नहीं है, बनाने को सब्जी नहीं है। ये सब जानते हुए भी आप हमेशा की तरह शिव जी को जल चढ़ाने चले जाते हैं। सोचा भी है कि हमारा घर कैसे चलेगा, हम लोगों का पेट कैसे भरेगा। इतने दिनों से आप घर पर बैठे हुए हैं, पता नहीं हमारा क्या ही होगा।
राधा, मैं सब जानता हूँ, पर मैं भी क्या करूँ? मैं भी तो हाथ पे हाथ धरे बैठा नहीं होना। तो मुझे थोड़ा सा समय दे दो, मैं शाम तक कोई जुगाड़ करता हूँ।
जुगाड़ से एक दिन दो दिन काम चल जाएगा, लेकिन हम कब तक जुगाड़ ही करते रहेंगे। एक काम करते हैं, हम अपनी बैल को बेच देते हैं, उससे थोड़े पैसे आएंगे तो कुछ दिनों का हमारा गुजारा हो जाएगा और तब तक आप कहीं काम देख लेना।
ये तुम क्या बोल रही हो राधा? भला मैं अपने प्रीतम बैल को कैसे बेच सकता हूँ? तुम तो जानती हो ना कि मैं अपने प्रीतम से कितना प्यार करता हूँ।
तुम्हारा प्रीतम किसी काम का तो है नहीं। देखो जी, हमें अभी बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, इसीलिए आप उसको बेच दो। वो हमारे किसी काम का नहीं है, उससे ना तो हमें कोई फायदा हो रहा है और ना ही अब हम उसको पालने में समर्थ हैं।
नहीं, मैं अपने प्रीतम बैल को नहीं बेच सकता। राधा, तुम जानती हो मैं शिव भक्त हूँ और शिव भक्त होने के बाद भी मैं उनकी सवारी को अपने घर से बाहर कर दूँ? नहीं राधा, नहीं, मुझसे ये नहीं होगा। मैं प्रीतम बैल को नहीं बेच सकता। याद करो, जब प्रीतम घर आया था, तब तुम ही सबसे ज़्यादा खुश थी।
मैं खुश थी और हमारे प्रीतम, उनको बेचने की बात करते हुए मुझे भी काफी दुख हो रहा है। पर आप खुद सोचिए, हम अपना पेट तो भर नहीं पा रहे, अपनी बैल का पेट कहाँ से भरेंगे? देखो उसकी तरफ, वो भी कितनी कमजोर हो गई है। भगवान न करे अगर उसको इस घर में ही कुछ हो गया तो पाप का भागीदार बनने से अच्छा है हम इसको कहीं किसी अच्छे घर में भेज देते हैं। अच्छे घर में रहेगा तो अच्छे से इसका खाना पीना हो पाएगा और जब हमारे हालात ठीक होंगे तो हम फिर से अपने प्रीतम को वापस ले आएंगे। राधा की बात बिरजू को कहीं ना कहीं सही लग रही थी, इसीलिए अब वो ना चाहते हुए भी अपनी बैल बेचने को राजी हो जाता है और वो अपनी नम आंखों से अपनी पत्नी की तरफ देखता है।
तुम सही कह रही हो राधा। जब हमारे हालात सही होंगे, तब मैं अपने प्रीतम बैल को वापस अपने घर ले आऊँगा।
इतना कहकर बिरजू अपनी बैल को गले लगाता है और कुछ देर वो उसके साथ ही समय बिताता है। बिरजू अब अपनी बैल को लेकर घर से निकल जाता है। जंगल के रास्ते वो अपनी बैल को लेकर दूसरे गांव जा रहा था। थोड़ी दूर चलने के बाद बिरजू काफी थक जाता है।
प्रीतम, मैं काफ़ी थक गया हूँ और मैं जानता हूँ कि तुम भी थक गए हो, इसलिए चलो अब आराम करते हैं। थोड़ी देर आराम करने के बाद हम दोबारा चलना शुरू कर देंगे।
बिरजू अपनी बैल के साथ अब जंगल में ही आराम करने लगता है, पर तभी वहाँ से गुजरता हुआ एक सांप प्रीतम यानी कि बिरजू के बैल को डस लेता है। जैसे ही सांप बैल को काटता है, वैसे ही बैल ज़ोर से आवाज़ लगाते हुए नीचे गिर जाता है। उसके प्रीतम को सांप ने काट लिया और उसकी बैल नीचे गिर गई। ये देख बिरजू फूट फूट कर रोने लगता है।
हे शिव शंभू, ये क्या किया आपने? आपने अपने ही बैल को अपने सांप द्वारा कटवा दिया। मैं मजबूरी में भले ही इसको बेचने जा रहा था, पर मैं इससे अलग नहीं होता। मैं अपनी बैल के बिना नहीं रह सकता प्रभु, नहीं रह सकता। आपको अपने भक्त पर जरा भी दया नहीं आई। मेरी बैल मेरे साथ नहीं है तो मुझे भी जीने का कोई हक नहीं है। मुझे भी अपने पास बुला लो भोलेनाथ, मैं अपने प्रीतम के बिना नहीं रह सकता।
बिरजू अपनी बैल के लिए इतना रोता है कि वो बेसुध होकर नीचे गिर जाता है। सीधे शब्दों में कहें तो बिरजू बेहोश हो जाता है। बिरजू को जरा भी होश नहीं था। दिन से शाम, शाम से रात और रात से अगला दिन हो जाता है, लेकिन बिरजू को होश नहीं आता है। बिरजू बेहोशी की हालत में पड़ा हुआ था कि तभी वहाँ एक रोशनी प्रकट होती है और उस रोशनी से प्रकट होते हैं स्वयं भोलेनाथ जी।
उठो पुत्र, अपनी आँखें खोलो पुत्र।
शिव जी की आवाज़ सुनकर बिरजू अपनी आँखें खोलता है और खुद के सामने शिव जी को देख वो उनके चरणों में गिरकर रोते हुए बोलता है।
प्रभु, आपकी ये कैसी माया है, आपने मुझसे मेरे प्रीतम बैल को छीन लिया। पुत्र, तुम क्यों इतना व्याकुल हो रहे हो? तुम ही अपने प्रीतम को बेचने के लिए जा रहे थे। अब जब ये तुम्हारे पास ना भी रहे तो क्या फ़र्क पड़ता है? नहीं भोलेनाथ, मेरे प्रीतम बैल में मेरे प्राण बसते हैं, मैं इसके बिना नहीं रह सकता। अपनी पत्नी के कहने पर मैं इसको बेचने के लिए निकला था, लेकिन मेरा हृदय जानता है कि मैं इसके बिना कैसे रहूँगा या फिर रह भी पाऊँगा या नहीं। पुत्र, तुम्हारी पवित्रता को मैं अच्छे से देख रहा था। मुझे पता है कि तुम मुझमें कितना विश्वास रखते हो। तुम्हारी पवित्रता और निस्वार्थ भाव को देखकर मैं तुम्हें एक वरदान देना चाहता हूँ। बताओ, तुम्हें वरदान में क्या चाहिए? मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए प्रभु, मुझे तो बस मेरा प्रीतम चाहिए। मैं इसको खुद से कभी अलग नहीं करूँगा। तुम्हारी भक्ति भावना को देखकर मैं बहुत प्रसन्न हुआ और मैं तुम्हें ये वरदान देता हूँ कि तुम्हारा प्रीतम तुमसे कभी भी अलग नहीं होगा। तथास्तु।
इतना बोलकर शिव जी अंतर्ध्यान हो जाते हैं तो वहीं बिरजू की बैल के प्राण वापस आ जाते हैं। ये देख बिरजू की खुशी का कोई ठिकाना नहीं होता और वो अपनी बैल को लिए खुशी से अपने घर जाता है। बिरजू को बैल के साथ देखकर राधा कुछ समझ नहीं पाती और खुद से कहती है।
मैंने इस आदमी को कहा था कि इस बैल को बेच दे, हमें इससे सिर्फ नुकसान ही हो रहा है, पर ये कहाँ सुनने वाला है। लेकिन बिरजू तो प्रीतम को बेचने को तैयार हो गए थे, फिर ये इसको वापस क्यों ले आए? मुझे इस बात का पता लगाना होगा। अजी सुनिए, आप तो इसको बेचने के लिए गए थे, फिर आप इसे वापस क्यों ले आए?
तुम्हें मेरी बातों पर विश्वास नहीं होगा राधा, लेकिन सच बताऊँ तो मुझे स्वयं भोलेनाथ ने मेरे प्रीतम बैल को लौटाया है।
क्या मतलब? आप कहीं पागल तो नहीं हो गए ना? राधा की बात सुनकर बिरजू उसको सारी बात बता देता है। ये क्या बकवास कर रहे हो आप? भला ऐसे कैसे हो सकता है? मुझे सब समझ आ रहा है, यही कि आप ये मनगढ़ंत कहानियां क्यों बना रहे हैं। लेकिन मैं भी हार नहीं मानूंगी, मैं इस बैल को बेच कर ही रहूंगी। अरे खाने को लाले पड़े हैं पर आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। कितने प्यार से समझाया था, लेकिन सब धरा का धरा रह गया। राधा ने ठान लिया था कि वो प्रीतम को बेच ही देगी, इसीलिए जब बिरजू सोया होता है तो राधा चुपके से प्रीतम को लेकर जाती है, पर आवाज के चलते बिरजू उठ जाता है और अपनी पत्नी को बैल को ले जाते हुए देख लेता है, पर वो कुछ नहीं कहता और मुस्कुराते हुए दोबारा सो जाता है। तो वहीं दूसरी तरफ राधा बैल को बेच देती है और घर आकर सो जाती है। अगली सुबह जब वो उठती है तो देखती है कि प्रीतम वहीं खड़ा है। हैं? ये ये क्या? मैंने तो कल रात ही प्रीतम को बेच दिया था, फिर ये यहाँ कैसे आई?
क्या हुआ राधा, इतनी हैरानी से तुम प्रीतम को क्या देख रही हो? कहीं ये तो नहीं सोच रही कि ये कहाँ से आई? तुमने तो इसको बेच दिया था।
क, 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 क्या क्या कहना चाहते हो?
राधा, जब रात को तुम इसे बेचने जा रही थी तब मैंने तुम्हें देख लिया। उस समय मैंने तुमसे कुछ नहीं कहा, क्योंकि मैं जानता हूं कि तुम चाहे इसको कितना भी खुद से और मुझसे दूर क्यों न कर लो, यह हमसे दूर नहीं होगा, क्योंकि स्वयं शिवजी ने मुझे इसके साथ का वरदान दिया है।
मुझे क्या पागल समझा है, हैं? हो ना हो रात को जरूर मेरे पीछे आए होगे और मेरे जाने के बाद इसको वापस ले आए होंगे और अब बोल रहे हो कि वरदान मिला है।
मैं सच बोल रहा हूं।
राधा बिरजू की बात नहीं मानती है और गुस्से में चली जाती है। अगली रात फिर से राधा प्रीतम को बेच देती है, लेकिन फिर वही दोबारा होता है। अगली सुबह प्रीतम दरवाजे पर फिर मिलता है। राधा को कुछ समझ नहीं आता कि ये सब क्या हो रहा है। उसको लगता था कि बिरजू ही बैल को वापस ले आता है, इसीलिए एक रात राधा बिरजू को रस्सी से बांधकर घर में ताला लगाकर प्रीतम को बेचकर घर आती है, जहां वो देखती है कि अब भी बिरजू बंधा हुआ है। अब देखती हूँ कि आप, हाँ जी, प्रीतम को कैसे वापस लाते हो। बहुत बोलते हैं ना भोलेनाथ का वरदान मिला है, अब पता चलेगा। राधा सच को मानने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थी और अगले दिन राधा अपने पति को उस बंधी हुई रस्सी से आज़ाद करती है। कुछ देर बाद जब वो घर से बाहर जाती है तो उसको अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होता, क्योंकि प्रीतम दोबारा अपनी ही जगह पर होता है।
मैंने कहा था ना, मेरा प्रीतम मुझसे कभी भी दूर नहीं हो सकता है। इतनी कोशिश कर चुकी हो तुम, लेकिन फिर भी कामयाब नहीं रही। ये कोई मामूली बैल नहीं राधा, ये अब शिवजी की जादुई बैल है, जो भगवान ने स्वयं हमें खुद दी है।
आप सही कह रहे हैं, ये शिवजी जादुई बैल हैं, ये प्रभु की ही लीला है। हे प्रभु, तेरी लीला अपरंपार है। राधा को अब बिरजू की बात पर विश्वास हो जाता है, जिसके बाद वो बैल को दोबारा बेचने की बात नहीं करती और उसे अपने बच्चे की तरह प्यार देती है। समय बीतता है और बीतते समय के साथ बिरजू की नौकरी मंदिर में पुजारी के तौर पर लग जाती है। देखते ही देखते अब उनकी हालत पहले से बेहतर भी हो जाती है। हिंदू धर्म में एकादशी का बहुत अधिक महत्व होता है। मार्गशीर्ष मास के कृष्णा पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को उत्पन्न एकादशी के नाम से जाना जाता है। पद्मा पुराण के अनुसार पद्म पुराण के अनुसार उत्पन्न एकादशी का व्रत करने से एक हजार एकादशियों का फल मिल जाता है एवं पिछले जन्म के सारे पाप भी धुल जाते हैं। तो चलिए सुनते और देखते हैं मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की उत्पन्न एकादशी की कथा। एक बार की बात है, युधिष्ठिर ने बांके बिहारी लाल भगवान श्री कृष्ण से ये कहा,
हे भगवान, पुण्यमयी एकादशी कैसे उत्पन्न हुई? इस संसार में वो इतनी पवित्र, इतनी पावन कैसे मानी गई? और ये सभी देवी देवताओं के लिए इतनी प्रिय क्यों है? युधिष्ठिर, ये प्राचीन समय की बात है। सतयुग में मूर नाम का एक दानव वास किया करता था। वो अत्यंत भयावह और विशाल था। उस महासुर ने इंद्रदेव को भी जीत लिया था। संपूर्ण देवता उससे परास्त होकर स्वर्ग से निकाले जा चुके थे। एक दिन सब देवता देवों के देव महादेव जी के पास गए और वहाँ इंद्रदेव ने शिव जी को सब कुछ बताया। हे त्रिनेत्रधारी, देवों के देव महादेव, ये देवता स्वर्गलोक से निकाले जाने के बाद पृथ्वी पर दर दर भटक रहे हैं। मनुष्यों के बीच इन्हें शोभा नहीं देता। कोई तो उपाय दीजिए, हमें इस दुविधा भरे समय से बाहर निकालिए महादेव। देवराज इंद्र, जहाँ सबकी रक्षा करने वाले, सब पर अपना आशीर्वाद कायम बरसाने वाले, जग कल्याणी, जगत के स्वामी भगवान गरुड़ ध्वज विराजमान है, वहाँ जाइए। उनके शरण में जाने से वे आपकी रक्षा अवश्य ही करेंगे। धन्यवाद महादेव।
कुंती नंदन, महादेव जी की ये बात सुनकर देवराज इंद्र सहित समस्त देवी देवता क्षीर सागर में भगवान विष्णु के पास गए और उनसे हाथ जोड़कर नतमस्तक होकर उन्होंने विनती की। हे देव देवेश्वर, आपको हमारा प्रणाम। देव, आप तो इस जगत के पिता हैं, आप सबका कल्याण करते हैं। जो भी दुखियारा आपके शरण में आता है, आप उसके सारे दुखों का संहार कर उसकी मदद करते हो, उसकी रक्षा करते हो। हे कमल नयन, हम सभी की रक्षा कीजिए। प्रणाम बुद्धिमान देवराज, कहो क्या दुविधा है? एक अत्यंत बुरे और भयानक महाबली मूर नामक दैत्य ने इन संपूर्ण देवताओं को जीतकर स्वर्ग से बाहर निकाल दिया है। भगवान, देवता भयभीत होकर आपकी शरण में आए हैं। हे जनार्दन, हमारी सहायता कीजिए, हमें उस राक्षस से बचाइए। देवराज इंद्र, ये राक्षस कैसा है? उसका रूप और बल कैसा है? उसका स्थान कहाँ है? हे मधुसूदन, पूर्व काल में ब्रह्मा जी के वंश में तालजंघ नामक एक महान असुर उत्पन्न हुआ था, जो बहुत भयानक था। उसका पुत्र मूर दानव के नाम से विख्यात है। वो भी अत्यंत महापराक्रमी और देवताओं के लिए खतरे का संकट है। चंद्रावती नाम की एक प्रसिद्ध नगरी में उस दुष्ट का स्थान है। उस दुष्ट ने समस्त देवी देवताओं को परास्त कर स्वर्गलोक पर अपना राज कर लिया है। उसने एक दूसरे ही इंद्र को स्वर्ग के सिंहासन पर बिठाया है। अग्नि, चंद्रमा, सूर्य, वायु तथा वरुण भी उसने दूसरे ही बनाए हैं। मैं सत्य बतला रहा हूं।
इंद्रदेव की ये बातें सुनकर भगवान विष्णु अत्यंत क्रोधित हो गए। उन्होंने देवताओं को साथ लेकर चंद्रावती नगरी में प्रवेश किया। उन्होंने कहा,
दैत्यराज गर्जना कर रहा है और उससे परास्त होकर संपूर्ण देवता दसों दिशाओं में भाग रहे हैं।
तभी वो दानव जनार्दन को देख बोला।
खड़ा रहे, खड़ा रहे। अरे मूर्ख क्रूर राक्षस, मेरी उन भुजाओं को देख।
विष्णु जी का क्रोध बढ़ गया। उन्होंने अपने दिव्य बाणों में से सामने अग्रसर हुए दुष्ट दानवों को मारना शुरू किया। सभी दानव घबराते हुए कांप उठे। विष्णु जी ने दैत्य सेना पर चक्र का प्रहार किया और उससे तितर बितर होकर सैकड़ों योद्धाओं की मृत्यु हो गई। इसके बाद भगवान विष्णु बद्रिकाश्रम को चले गए। वहां सिंहावती नामक एक गुफा थी जो बारह योजन लंबी थी। उस गुफा में एक ही दरवाजा था। भगवान विष्णु उसी में सो गए। वो दानव मूर भगवान विष्णु को मारने के प्रयास में तो लगा हुआ ही था और उसने भी उसी गुफा में प्रवेश किया।
वहाँ भगवान को विश्राम करते देख उसे बड़ा आनंद हुआ। वो मन ही मन सोचने लगा।
ये दानवों को घबराने वाला देवता है। मैं तो इसे अभी इसी क्षण मौत के मुख में भेज दूँगा।
दानव के इस प्रकार विचार करते ही भगवान विष्णु के शरीर से एक कन्या प्रकट हुई, जो बड़ी ही सौंदर्य संपूर्ण, सौभाग्यशालिनी तथा दिव्य अस्त्र शस्त्रों से श्रृंगारित थी। वो भगवान के तेज के अंश से उत्पन्न हुई थी। उसका बल और पराक्रम अति महान था। दानव मूर ने उस कन्या को देखा जब वो चकित रह गया। उस कन्या ने दानव मूर को युद्ध के लिए याचना देते हुए ललकारा। युद्ध छिड़ गया। कन्या सभी प्रकार की युद्ध कला में निपुण थी। उसने सभी अस्त्रों शस्त्रों का संहार कर उस राक्षस का सर उसके धड़ से अलग कर दिया, जिसके बाद उस दानव की मृत्यु हो गई और वो खत्म हो गया। जैसे ही उसकी मृत्यु हुई, भगवान विष्णु जाग उठे और उस कांतिमयी तेजस्वी कन्या से पूछने लगे।
हे देवी, आप कौन हैं और इस दुष्ट दानवराज मूर का संहार किसने किया?
तभी उस कन्या ने हाथ जोड़े और विनम्र होकर भगवान विष्णु से कहा, हे भक्तवत्सल देवेश्वर भगवान विष्णु, मैं आपके ही शरीर से उत्पन्न हुई हूँ और ये दानव आपको हानि पहुंचाना चाहता था। उसी लक्ष्य से ये इस गुफा में आया था। इसी कारण हेतु मैंने इसका वध किया। विष्णु जी अत्यंत खुश हुए और कहने लगे,
हे देवी, आपने इस शौर्य और सामर्थ्य से न सिर्फ़ मेरी रक्षा की है, बल्कि पूरे स्वर्गलोक के देवी देवताओं की भी रक्षा की है। मैं आपसे बहुत प्रसन्न हुआ हूँ। कहिए, क्या वरदान चाहिए आपको?
हे पूरन पुरुषोत्तम, मुझे ये जानकर बहुत आश्चर्य और खुशी हुई। आपसे मैं केवल ये वरदान चाहती हूँ जो कि मैं आज इस पावन दिन में उत्पन्न हुई हूँ। जो भी व्यक्ति आज के दिन उपवास कर भक्ति भाव से आपकी पूजा अर्चना करेगा, मैं उसके सारे पापों का नाश कर सकूँ। जो भी व्यक्ति आज के दिन उपवास की विधि का पालन करे, आप उस व्यक्ति को सुख, संपत्ति, समृद्धि, सद्बुद्धि और सबसे महत्वपूर्ण उसे मोक्ष भी प्रदान करेंगे। यही मेरी कामना है।
कल्याणी, तुम जो चाहती हो वो सब पूर्ण होगा। आप मेरी आध्यात्मिक शक्ति के रूप में कृष्ण पक्ष के ग्यारहवें दिन उत्पन्न हुई हैं, इसलिए ये समस्त संसार आपको एकादशी के नाम से जानेगा।
युधिष्ठिर, ऐसा वरदान पाकर महाव्रता एकादशी बहुत प्रसन्न हुई। दोनों पक्षों की एकादशी समान रूप से कल्याण करने वाली है। इसमें कृष्ण और शुक्ल का भेद नहीं करना चाहिए। यदि उदय काल में थोड़ी सी एकादशी, मध्य में पूरी द्वादशी और अंत में किंचित त्रयोदशी हो तो वो त्रिस्पुरुषा एकादशी कहलाती है। वो भगवान को बहुत ही प्रिय है। यदि एक त्रिपुरुषा एकादशी को उपवास कर लिया जाए तो एक हज़ार एकादशी व्रतों का फल प्राप्त होता है। इतना ही नहीं, बल्कि इसी प्रकार द्वादशी में पारण करने पर हज़ार गुना फल माना गया है। अष्टमी, एकादशी, षष्ठी, तृतीया और चतुर्दशी, ये यदि पूर्व तिथि में विध हो तो उनमें व्रत नहीं करना चाहिए। परवर्तिनी तिथि से युक्त होने पर ही इनमें उपवास का विधान है। पहले दिन में और रात में भी एकादशी को तथा दूसरे दिन केवल प्रातःकाल एक दंड एकादशी रहे तो पहली तिथि का परित्याग करके दूसरे दिन की द्वादशी युक्त एकादशी को ही उपवास करना चाहिए। ये विधि मैंने दोनों पक्षों के एकादशी के लिए बताई है युधिष्ठिर। जी, जय श्री कृष्ण भगवान। युधिष्ठिर, जो मनुष्य एकादशी को उपवास करता है, वो वैकुंठ धाम में जाता है, जहाँ साक्षात भगवान गरुड़ ध्वज विराजमान रहते हैं। जो भक्त दिन या रात में भक्तिपूर्वक इस महात्म्य का श्रवण करते हैं, वो निसंदेह पापों से पूरी तरह मुक्त होते हैं।
उत्पन्न एकादशी के समान पापनाशक व्रत दूसरा कोई नहीं है। इस व्रत के कई लाभ भी हैं। मान्यता के अनुसार ये व्रत रखने का फल अश्वमेघ यज्ञ, कठिन तपस्या और तीर्थ स्थानों में स्नान दान करने से मिलने वाले फलों से भी अधिक शक्तिशाली और संपूर्ण है। इस व्रत को रखने से मन को शांति और शरीर को शुद्धि की प्राप्ति होती है।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएँ कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।